Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे सारे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। आज डेट है 16 अप्रैल और डे है थर्सडे। आज मेरे हस्बैंड की नाइट ड्यूटी थी, यानी कल रात ड्यूटी थी उनकी। जैसा कि कल मैंने बताया था, मॉर्निंग में भी उनकी ड्यूटी थी, उसके बाद नाइट शिफ्ट थी उनकी, तो अभी मॉर्निंग में आए हैं। और जब पापा नहीं होते हैं, बच्चों को भी ये रहता है कि आराम से सो रहे हैं, सुबह कोई जल्दी रहती नहीं है इन दिनों। तो मैंने आज सीधा brunchroutine किया है, उसके बाद शाम में जो बनाना होगा तो बनाऊंगी। तो आज मैं आपके साथ अपना वही रूटीन शेयर करने वाली हूँ। आइए देखते हैं मेरा आज का ब्लॉग।
चूँकि आज नाश्ते की कोई जल्दी नहीं थी मुझे, तो मैंने बड़े आराम से ही सारे काम किए हैं। और यहाँ पर ये देखिए, हरी मूंग की छिलके वाली दाल है जो कि मैंने सुबह भिगोई थी। सुबह तो मेरा जल्दी ही उठना होता है रोज़ की तरह, तो मैंने ये दाल भिगो के रखी है। और इस दाल को ज़्यादा टाइम नहीं लगता भीगने में, बहुत जल्दी भीग जाती है। बल्कि ओवरनाइट भिगोने से तो कई बार गर्मियों में स्मेल भी आती है। तो ये देखो, मैंने पानी से साफ़ कर लिया है और जितना छिलका निकल सकता है धुलने के समय में, जब हम लोग दाल को रगड़ते हैं हाथों से तो निकलता है ऊपर की ओर पूरा हरा हरा छिलका, वो पानी में आराम से निकल जाता है साइड से। और उसके बाद मैंने ग्राइंडर जार में डालने के बाद दाल ली है, जीरा डाला है, अदरक को छोटे टुकड़े करके डाले हैं और हरी मिर्ची डाली है, नमक स्वाद के अनुसार डाला है, थोड़ी सी हींग डाली है और दाल को पीस लेंगे। मूंग की दाल में पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये पानी में जब भीगती है ना तो सोख कर लेता है पानी और बहुत सॉफ्ट रहती है दाल। इसी तरीके से मैंने फिर से थोड़ी सी दाल डाली है ग्राइंडर जार में और फिर उसे पीस लिया है और दूसरे बर्तन में मैं निकाल करके रखती जा रही हूँ। फाइनली तीन बैच में ये पूरी दाल तैयार हो गई है। ये दाल भीगने के बाद ज़्यादा हो जाती है। मैंने तो ऐसे छोटी कटोरी के हिसाब से दो कटोरी भिगोई थी, छोटी कटोरी, और अब मैंने इसको बड़े बर्तन में डाल लिया है। और ये है कच्ची कैरी की मैंने गुड़ के साथ चटनी बनाई है। जैसे मैंने लास्ट टाइम चटनी बताई थी ठीक वैसे ही बनाई है, बस आज मैंने गुड़ डाला है इसमें, तो खट्टी मीठी सी चटनी बनती है। इसमें मैंने पानी डाला है थोड़ा सा, और पानी डाल करके मिक्स कर लो, घोल लो। ऐसा दिखना चाहिए जैसे डोसा बनाते हैं हम लोग वैसा बैटर रहे, ताकि हम तवे पे डाल करके इसको अच्छे से फैला सकें। और मैंने प्लेट्स कटोरियाँ निकाल ली हैं, चटनी तैयार है। और अब मैं इसके लिए चीले सेक रही हूँ। इसे मूंग की दाल का चीला भी कहते हैं, आप मूंग दाल डोसा भी कह सकते हो। तो मैंने तवे पे एक बार की ऐसे घी लगाया है और पेपर नैपकिन से पूरा अच्छे से पोंछ लिया है तवे को।
अब यहाँ पर एक बड़े चमचे से मैं एक एक बार भर के डालती हूँ और फिर धीरे धीरे उसको फैलाते जाएंगे। इसमें छिलका काफ़ी है, देख रहे हो आप, इसी वजह से इसमें हल्का सा दरदरापन आया है। अगर छिलका पूरा निकला रहे तो एकदम प्लेन चिकनी सी दाल बनती है। और ऐसे चम्मच से आप फैला लो, कहीं पर रह गया है तो वहाँ पर भी आप डाल सकते हैं। और फिर जब एक साइड से अच्छा सा सिक जाता है, क्रिस्पीनेस आती है डोसे में, फिर आप उसे पलट देते हैं। तो ये देखिए, और बहुत ही बढ़िया सिका है ये। और ऊपर से घी चाहो तो आप डाल दो, नहीं डाल चाहो तो नहीं डालो। और मूंग की दाल में लेकिन घी का टेस्ट अच्छा लगता है, तो दाल में इस तरीके से सेक करके दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे तो ये हमारा चीला सिक रहा है। मैं साइड में रखती जा रही हूँ क्योंकि सब साथ में ही नाश्ता करेंगे, तो इसलिए मैं एक एक करके नहीं दे रही हूँ। और इसी तरीके से फैलाना है, हल्के हाथों का यूज़ करना है इसलिए क्योंकि इसमें वो छिलका, जैसा कि मैंने बताया, दाल और वो दोनों चीज़ें पिसी हुई हैं, तो ये बड़ा लाइट सा है और कई बार रगड़ के किया तो वो चम्मच में वापस आ जाता है। और एक साइड से घी लगाया है मैंने, दूसरी साइड से नहीं लगाया है। और इसे पलट देते हैं। पलट के हल्का सा आप ऐसे प्रेस कर लो और सेक लो। एक साइड से तो एकदम लाल होता ही है, देख रहे हो आप चिल्ला, दूसरी साइड से इतना लाल नहीं होता लेकिन वो सिक जाता है, पक जाती है दाल हमारी। इसी तरीके से सेकते जाएंगे एक के बाद एक और तवे पे डाल करके फैलाते जाएंगे। फैलाने के बाद जब एक साइड से सिक जाता है उसे पलटते जाएंगे, हल्का सा घी डालते हैं और फिर इसे सेंक लेते हैं। तो ये देखिए हमारे मूंग दाल के डोसे यानी चिल्ले इसी तरीके से आ अब सारे चिल्ले सिकने के बाद मैंने कैसरोल में एक प्लेट रखी है, प्लेट के ऊपर सारे चिल्ले रख दिए हैं और इसे ढक करके रखेंगे तो ये गर्म बने रहते हैं। कल वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मैंने कच्ची कैरी का पना किस तरीके से आइस क्यूब्स बना करके फ्रीज़र में रखा था, आपने देखा होगा कल के व्लॉग में। और ये ट्रे मैंने फ्रीज़र में रखी थी जो कि aampanna की क्यूब्स तैयार हो गई हैं। और मैंने ये भी बताया था कि जब भी आपका दिल करे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ये देखिए चार छोटे ग्लास लिए हैं और ये आइस क्यूब्स बहुत ईजिली निकल जाते हैं। ये देखिए सॉफ्टनेस है क्योंकि अब आइस पानी तो इसमें है नहीं, पूरा पल्प है मैंगो का, तो नाइफ से ऐसे साइड से निकाला तो निकल जाती हैं। अब यहाँ पर जैसे मैंने एक ग्लास में दो दो क्यूब्स डाले हैं, आप यहाँ पे तीन या चार जितनी भी चाहो क्यूब्स डाल सकते हो, जितना गाढ़ा चाहिए आपको पना। तो मैं पानी डाल रही हूँ इसमें और मैंने नॉर्मल पानी डाला है। गर्मी के दिनों में आप ठंडा पानी डालो, आइस क्यूब्स डालो, और अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप चाशनी बना के रख लो बॉटल में, चीनी को पका करके तो आप मिक्स कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर चार कटोरियों में ये कच्ची कैरी और गुड़ की चटनी निकाल रही हूँ क्योंकि नाश्ते में चीले के साथ हम लोग यही कैरी की चटनी खाएंगे।
और सभी लोग खा रहे हैं। चिल्ले बहुत पसंद आए हैं सबको, चिल्ले मेरी फैमिली में बहुत पसंद है सबको, खासकर मेरे बेटे को बहुत पसंद है। और लाइट सा नाश्ता रहता है और हैवी मतलब इसलिए कि पेट तो भरता ही है और ऐसे हैवीनेस नहीं लगती है मूंग दाल में। मूंग दाल हल्की होती है, जितनी भी दालें होती हैं हमारी, चने की दाल, तुअर, उड़द जो भी है, तो मसूर ये मूंग की दाल सबसे ज़्यादा लाइट मानी जाती है। इसीलिए हमेशा कभी कोई बीमार होता है तो मूंग की दाल की खिचड़ी खिलाई जाती है ना, वही बात। और पौष्टिक भी होती है मूंग की दाल, खासकर छिलके वाली है। और चटनी पना के लिए जो जो मैंने क्यूब्स डाली हैं, नॉर्मल पानी में डाला तो वो घुल गई एकदम रखने के बाद, तो मैं चम्मच से मिक्स कर दे रही हूँ ताकि जब सब लोग पियेंगे तो टेस्ट अच्छा लगेगा। मीठा तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया, चाशनी डाल करके। आइस क्यूब्स भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, टेस्ट कर लो आपके भाई दो में आपको टेस्ट आ रहा है कि नहीं, या फिर आप तीन क्यूब्स डाल सकते हो। और फ्रीज़र में रखते हैं तो ये क्यूब्स ख़राब भी नहीं होती हैं। गर्मियों के दिनों में कोई गेस्ट आए, आपको कुछ उनको ठंडा सर्व करना है तो आप aampanna दे सकते हैं, या आपको ही कभी भी दिल कर रहा है पीने का तो मतलब थोड़ा थोड़ा सा पन्ना बनाने का आलस नहीं होगा। छोटी फैमिली में खासकर, बड़ी फैमिली में तो अगर एक बार एक कैरी का बन भी गया तो सब लोग पी लेते हैं, पर छोटी फैमिलीज में वही दिक्कत हो जाती है, थोड़ा थोड़ा सा पन्ना कौन बनाए। तो गर्मियों में आप इस तरीके का ट्रिक ज़रूर ट्राई करिएगा। ये aampanna बनाने का एक बहुत ही आसान सा तरीका है। और हाँ, यदि आप आइस क्यूब्स नहीं बना रहे हैं बहुत मतलब कि उसमें ट्रे में डाल करके, तो आप किसी भी जार में टाइट एयर टाइट में भर के गाढ़ा गाढ़ा पल्प भी फ्रीज़र में रख सकते हैं। फिर जब आपका दिल करे अपना निकालो, उसे घोलो और पना बना लो। तो बस नाश्ते के बाद मैंने ये किचन क्लीनिंग कर ली है और सुबह तो सारे काम घर के कर ही लिए थे साफ़ सफाई वाले। ये कुछ ड्राइंग है, जैसे नम्रता है, नम्रता दास, उसने वो बनाई थी, और एक सरबजीत है, सरबजीत जी की डॉटर ने बनाई है ये कैप वाली डॉल। स्केचेस भेजे थे उन्होंने मुझे, बहुत ही सुंदर पेंटिंग बनाई है। बच्चों में आजकल इन दिनों कोरोना वायरस की वजह से जब लॉकडाउन है, बच्चे घर पर हैं, काफ़ी फ्री टाइम है बच्चों के पास, तो इस तरीके की एक्टिविटीज़ हर घर में मुझे लगता है बच्चे कर ही रहे हैं। और मेरी शुभी भी बहुत सारी ड्राइंग्स बना रही है इन दिनों। शाम में तो वही होता है, मेरी और हस्बैंड की चाय, बच्चों का दूध और ये सब दूध वाले भैया आए तो दूध बॉईल करना है, इस तरह के काम शुरू रहते हैं। आपने देखे हैं शाम वाले रूटीन में बच्चों को भी कुछ हल्की फुल्की भूख है तो उनको हल्का फुल्का नाश्ता देना। और चूँकि मैं एक रिक्वेस्टेड रेसिपी पूरी करने वाली हूँ, <laughs> जब मैंने लास्ट टाइम panipuri शेयर किया था तो ये था कि आपने पूरी कैसे बनाई तो बताएं, तो आज मैं वही बताने वाली हूँ। तो मैंने अब जब दूध वो उबालने रखा था ना, तो छोटे-छोटे से आलू निकाल के बास्केट में से उनको बॉईल करने रखा था। जब मुझे आलू उबालना होता है तो मैं देखती हूँ कौन सा छोटे साइज़ का आलू है जिससे वो जल्दी से बॉईल हो जाए, ज़्यादा टाइम नहीं लगे। आलू उबल चुके थे, मैंने छिलका उतारा है और इन्हें कद्दूकस कर रही।
कद्दूकस करने से आलू में गुठली या गांठ जैसी नहीं रहेंगी, एकदम स्मूथ सा आलू घिस जाएगा। अब मैं थोड़ा सा आलू निकाल करके दूसरी प्लेट में रख रही हूँ और बाकी का सारा बड़ी प्लेट में है। तो बड़ी प्लेट में फिर मैंने नमक डाला है जिसमें ज़्यादा आलू है, और इसमें मैंने दो चम्मच करीब कॉर्नफ्लोर डाला है, दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल करके और नमक डाल करके आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे। यानी कॉर्नफ्लोर हमारा आलू में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, इससे बाइंडिंग भी अच्छी हो जाती है आलू की। तो ये देखिए पूरा आलू का मिक्सचर तैयार हो गया है, कॉर्नफ्लोर, आलू और नमक। अब इसके आप बॉल्स बनाओ, बॉल्स बना करके आप रोल करो और हल्का सा फ्लैट कर लो। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं नाइन बॉल्स तैयार हो गए हैं, बड़ी बड़ी सी टिक्की बन गई हैं। इनको मैंने हल्का सा फ्लैट कर लिया है और ये साइड में रख लिया है। अब मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इन्हें बारीक काट रही हूँ क्योंकि हम लोग चाट बनाने वाले हैं, aloo tikki chaat और साथ में sevpuri या फिर आप उसको dahipuri बोल सकते हैं। तो चाट में प्याज जिसको भी लगेगी तो मैं इकट्ठे एक साथ बारीक काट के रख रही हूँ एक प्लेट में। फिर यही होता है कि जिसमें भी डालना है तो इकट्ठे मतलब इसी में से लेके डाल सकते हैं, बार बार नहीं काटनी पड़ती है। तो चाट वगैरह बनानी हो तो हरी मिर्ची है, हरा धनिया है, बारीक प्याज है, बारीक सेव हैं, आलू उबले हैं, ये सारी तैयारी तो करनी ही पड़ती है। तो मैं इस तरीके से एक एक करके तैयारी करती जा रही हूँ। तो मैंने प्ले प्लेट में प्याज काट ली है और अब मैंने थोड़ी सी प्याज ली है जिसमें मैंने थोड़े से आलू निकाले थे। तो आलू प्याज के साथ में थोड़ी सी लाल मिर्ची, हल्का सा नमक डालेंगे और यहाँ पर भुने जीरे का पाउडर डालेंगे। नमक, भुने जीरे का पाउडर और लाल मिर्ची, उबले हुए आलू और बारीक प्याज सबको डाल करके मिक्स कर लेंगे। तो इस मिक्सचर को पूरा अच्छे से मिक्स करके तैयार करेंगे। तो ये हमारा आलू का मिक्सचर तैयार हो गया है। इसे मैं साइड में रख लूँगी। और अभी मैंने थोड़ा सा हरा धनिया भी धुल के साफ़ किया है और उसे मैं बारीक बारीक काट के रख रही हूँ साइड में। फिर जैसे जिसमें ज़रूरत लगेगी तो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। मैंने एक कटोरी में नमक, लाल मिर्ची और भुने जीरे और हींग का पाउडर भी निकाल के रखा है। और अब मैंने गाढ़ी गाढ़ी सी दही निकाली है, करीब चार पाँच बड़े चम्मच, ये देखो इतनी, दो कटोरी करीब दही है। इसमें मैं चीनी डाल रही हूँ तीन चार चम्मच और चीनी डाल करके दही को फेंटेंगे। आप देख रहे हैं दही एकदम गाढ़ी है, थिक गाढ़ी है एकदम। और इसको मैं हल्का सा ब्लेंड कर ले रही हूँ ताकि जो गाढ़ी दही है लेकिन उसमें गांठें सी ना रहें, दही और चीनी भी मिक्स हो जाए और एकदम स्मूथ सा दही तैयार हो जाए। तो ये हमारी दही फिट चुकी है जिसमें चीनी भी मिक्स हो गई है। हमें ऐसे मीठी दही चाहिए क्योंकि sevpuri बनाने वाले हैं हम लोग, dahipuri बनाएंगे तो उसमें मीठी दही चाहिए। दही को मैंने ढक कर के साइड में रख दिया है।
और ये है खजूर और इमली की चटनी, जो कि मैंने आपके साथ जिस दिन पानी पूरी बनाई थी उस दिन शेयर किया था। तो ये वही चटनी है, मतलब उसी रेसिपी से चटनी है। तो ये है खजूर की चटनी। और ये हैं पानी पूरी जिन्हें फ्राई किया जाता है। मार्केट में इस तरीके से ड्राई पूरियाँ आती हैं जो कि सूजी से बनी हुई होती हैं। तो मैंने कढ़ाई में तेल डाल करके गरम किया है। तेल जैसे ही गरम हो जाएगा तो एक एक करके पूरियाँ डालेंगे। मैंने पहले एक डाली है, ये देखिए गोल गोल गुब्बारे जैसी फूल जाती हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी होती हैं, बहुत क्रिस्पी, ज़रा भी सॉफ्ट नहीं होती हैं। जैसे आप ऐसे बनाओ कभी-कभी नरम हो जाती हैं। और इनमें अच्छी बात होती है कि घर में रखी रहती हैं, जब आपका दिल करे आप फ्राई करो और मतलब खाओ। ये भी नहीं है कि मतलब पहले से बना के रखी तो नरम हो जाएं या बनी रखी हैं पूरियाँ तो तेल की स्मेल आए। जिस दिन आपको जिस समय ज़रूरत है आप उस समय फ्राई कर लो, जितनी ज़रूरत है आप उतनी फ्राई कर लो। तो मार्केट में ये पैकेट आता है पानी पूरी का, ड्राई पूरी का पैकेट आता है, सूजी के होते हैं। और यदि आप घर पे बनाना चाहते हैं तो आटे और सूजी की भी बनती हैं। मैं शेयर करूंगी, सोचती तो रहती हूँ पर इतनी सारी रेसिपीज़ होती हैं कि फिर वही हो जाता है कि कब बनाओ। तो वो भी बहुत आसानी से घर में बन जाती हैं, जैसे कि आमतौर पर आपने खाई होंगी पानी पूरियाँ। और इसमें पैकेट में दो साइज़ आते हैं, ये भी मैं बताना चाहती हूँ। जैसे आज आप देख रहे हो ये बड़े-बड़े साइज़ का है। इसके पहले जब मैंने उस दिन पानी पूरी शेयर की थी तो इससे छोटा साइज़ था जिसमें हम लोगों ने पानी भर के खाई, खाई थी। आज हम लोग पानी के साथ नहीं बल्कि Dahi Puri Sev Puri बनाने वाले हैं। तो ये देखो मैंने ढेर सारी पानी पूरी फ्राई कर ली है। इस पैकेट में बहुत सारे होते हैं, आप जितना चाहो फ्राई कर लो। ये देखो बहुत। और अब बारीक सेव भी निकाल के रख लिए हैं। तवे पे मैंने डाला है ज़्यादा सा घी और बीच में घी भर गया है। ये देखो अब मैं इसमें टिक्की रख रही हूँ, देसी घी की बनी हुई आलू की टिक्की। हमारे बांदा में एक शॉप है, वहाँ की बड़ी फेमस है। मतलब वो टिक्की में कुछ भी नहीं मिक्स करते हैं, बस उनके यहाँ की खास बात यही होती है कि देसी घी की एकदम सिकी हुई करारी करारी सी टिक्की होती है और सिर्फ चटनी डाल कर देते हैं, बाकी और कुछ भी नहीं डालते हैं। जैसे मटर वगैरह डाल के भी बहुत जगह खाई जाती हैं आलू टिक्की, उनकी शॉप में सिर्फ चटनी और आलू टिक्की होती है देसी घी से फ्राई की हुई। और बहुत ही ज़्यादा पुरानी मतलब शॉप है वो और बहुत टेस्टी बनाते हैं टिक्की। तो आज मुझे <laughs> वही कुछ याद आ रहा है। हालांकि बा-, बाज़ार में देखो कुछ चीज़ें तो होती हैं जो वहीं की अच्छी लगती हैं, खासकर चाट वाली, उनकी शॉप वाला टक्कर तो नहीं हो सकता, लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ बनाने की। और मैंने घी में अच्छे से सेकी है, मतलब दोनों ही साइड से पलट करके देख रहे हो आप, बीच में जैसे घी है ना, आँच देखो कि कहाँ पर है, इसलिए तवे पे टिक्की ऐसे फैली हुई तो रहती हैं, लेकिन जहाँ पे घी भरा हुआ रहता है ना वहाँ पर वो धीमी धीमी आंच में जब सिकती हैं टिक्की, उनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और पलट करके भी फिर घी डाल सकते हैं ऊपर से।
ड्रॉप ड्रॉप करके और इस तरीके से सेकनी है टिक्की। तो बस मैंने आँच को कभी धीमा किया है, कभी तेज़ किया है, फिर इस तरीके से अलट पलट करके टिक्की सेकी है। अब गैस बंद कर दिए, तवा अच्छा खासा गर्म है तो गरम तवे पे टिक्की रखी हुई है और इनको फिर बीच बीच में आप पलट सकते हैं। तो बहुत ही करारी हैं और बहुत अच्छी सिकी हैं टिक्की, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, चाट की सारी तैयारी हो चुकी है। अब जैसे हमारे आठ बजते हैं तो मैं बता देती हूँ भाई सब तैयार है, जिसको जब खाना हो तो बताओ, तो सब बिल्कुल खाने को तैयार बैठे हैं क्योंकि चाट है आज तो। तो मैंने एक एक प्लेट में दो दो टिक्की रखी हैं, टिक्की के ऊपर दही डालो और इमली खजूर की चटनी डालो, बारीक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया डालो और जो सेव रखे हैं सेव डालो, या फिर आप इसमें पापड़ी भी फोड़ के डाल सकते हैं, नमक, भुना जीरा, लाल मिर्ची, ये सारे मसाले ऊपर से डाल सकते हैं, आपको जितना जैसा पसंद है। तो इस तरीके की चाट की स्टॉल लगाने <laughs> वाली हूँ मैं टेबल पर, और जैसे जितना डालना है डालो और खाओ। तो ये हो गई हमारी आलू टिक्की और Sev Puri की प्लेट तैयार है। इसमें कोई गिनती नहीं है क्योंकि घर में बनी हुई चीज़ों में गिनती नहीं होती, ठेले पे जब मिलती हैं तो गिनती के चार पाँच सात ऐसे मिलता है ना हर शॉप में। तो इसमें उबला हुआ आलू और प्याज वाला जो मिक्सचर है वो डालेंगे Dahi Puri के लिए, भर के दही डालेंगे मीठी वाली, उतना ही भर के चटनी भी डालेंगे जिससे खट्टा मीठा सा टेस्ट आए। अब आप इसमें खूब ढेर सारे सेव डाल दो बारीक वाले, ये मार्केट के सेव हैं, नायलॉन सेव आते हैं और इन पैकेट मंगाया था मैंने जब अभी ग्रोसरी में मंगाया था सामान। और ऊपर से हरा धनिया प्याज वगैरह डाल सकते हैं, फिर आप नमक मसाला ऊपर से डाल सकते हैं, जीरा पाउडर, लाल मिर्ची, और ये Sev Puri तैयार। तो इस तरीके से मैंने मतलब दिखाया कि इस तरीके से खाने वाले हैं सब लोग, और मैंने टेबल पर रख दिया और सबको भिड़ा दिया है कि लो अपना अपना प्लेट में भरो। अब इतनी सारी <laughs> Sev Puri एक एक प्लेट में कौन भरेगा, अपना अपना भरते जाओ जिसको जितना डालना है और खाते जाओ। तो आज रोटी सब्जी नहीं है रात के खाने में, आज पानी पूरी है, क्योंकि बहुत बार किस व्यूअर की रिक्वेस्ट थी कि aloo tikki chaat बताएं, पानी पूरी कैसे बनाते हैं घर पर वो बताएं। तो आज मैंने यही सोचा था कि आज मैं ये दिखाऊंगी। आप घर पर भी बना सकते हैं आटा गूँथ करके, लेकिन यदि आपके शहर में ये मिलती हैं तो मतलब कुछ बुरा नहीं है, मैं ये कहना चाहती हूँ, क्योंकि इसमें यही है ना कि क्रिस्पी बहुत हैं, कोई फेल नहीं हो सकती रेसिपी आपकी, चांस नहीं है कि भाई मेहमान आ रहे हैं, आपने कोई पार्टी ऑर्गेनाइज़ की है, किटी है, या बच्चों का बर्थडे है, या आपने ही फैमिली में इतनी मेहनत करके बनाया, कई बार इतना तामझाम किया, पता चला पूरी अच्छी नहीं बनी तो लो और मूड ख़राब। तो इससे <laughs> अच्छा है कि एक बार मार्केट से ले लिया, ये ड्राई वाले डब्बे में रखे रहो, जब दिल करे फ्राई कर लो। और अगर आप कई बार हमेशा बनाते रहते हैं ना तो आप आटे वाले भी बना पाएंगे, क्योंकि कोई भी चीज़ एक दो बार बनाओ कितनी बार ख़राब बनेगी, एक बार तो अच्छी बननी है उसको। तो फिर जो लोगों को आदत होती है ना वो लोग आटे वाले भी बहुत बढ़िया बना लेते हैं, करारी करारी सी रहती है।